दोस्तो बोलिवुड की तमाम खबरों के बीच कुछ ऐसी खबरे भी सामने आ जाती है जिने हर कोई जानना नहीं चाहता लेकिन अगर फिल्मी दुनिया से आपकी दिल्चस्पी है तो आपको इसके बारे में जरूर जानना चाहिए दोस्तो सूटिंग के दोरान एक्टर एक्टरेस को बहुत कुछ सैना पड़ता है लेकिन खासकर एक्टरेस को यहाँ पर आने के बाद बहुत सारी परेशानियों को जेलना पड़ता है दोस्तो आज हम आपको कुछ ऐसी अभिनेत्रियों के बारे में बताने वाले हैं जो की सूटिंग के दोरान ही प्रेगनेंट हो गई थी तो दोस्तो इन अभिनेत्रियों के बाने में जानने के लिए हमारी इस वीडियो को लाश तक जरूर देखे अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक वे शेयर जरूर कीजिए जया बच्चन साल 1975 में आई फिल्म सोले की सूटिंग के दोरां जया बच्चन प्रेगनेंट थी फिल्म में उन्होंने एक बिद्वा लड़की का किरदार निभाया था और हर समय साड़ी पैनेंग रहती थी दरसल उन्होंने अपनी बेबी बंप चुपा कर रखा था इसके बाद जया ने अविशेक को जन्म दिया था साल 1977 में फिल्म जुदाई की सूटिंग के दोरां श्री देवी प्रेगनेंट हो गई थी उनका बोनी कपूर के साथ अफेर था और वे उनी के घर पर रहती थी इस फिल्म को स्री देवी ने पूरा किया और फिर उसी साल प्रेगनेंट होने के बाद बोनी कपूर के साथ साधी कर ली थी उस फिल्म में स्री देवी के अलावा उर्मिला मात ओर कर भी थी और उसमें उनका नाम जानवी रखा गया था उसी से परभावित होकर स्री देवी ने अपनी बेटी का नाम जानवी रखा था वोलिवुड की चुलबुली एक्ट्रेस जुही चावला ने साल 2001 में आमदरी अठनी खर्चा रुपईया में शानदार काम किया था मगर स्चुटिंग के दोरान वे प्रेगनेंट हो गई थी लेकिन फिर भी उन्होंने फिल्म को पूरा किया था इतना ही नहीं बलकि जुही ने फिल्म जनकार बीट्स की स्चुटिंग भी पूरी की थी और उस समय वह दूसरी बार प्रेगनेंट थी साल 2012 में आई फिल्म हिरोईन में करीना कपूर लीड रोल में थी लेकिन निर्देशक मदूर भंडार करने इस से पहले इसमें एश्वरिया को ले लिया था एश्वरिया ने फिल्म साइन की और सूटिंग स्टार्ट कर दी थी लेकिन फिर उनकी प्रेगनेंसी की वज़े से उन्हें फिल्म को छोड़नी पड़ी थी इसकी वज़े से मदूर भंडार कर को काफी नुक्षान उठाना पड़ा था इसके लिए काफी दिनों तक विवाद भी हुआ लेकिन बाद में सब कुछ ठीक ठाक हो गया था